अब हम रासायनिक सूत्र और मोल संकल्पना के बारे में पढ़ेंगे। रासायनिक सूत्र का अर्थ ये है कि जब भी हम किसी यौगिक को सूत्र के रूप में लिखना चाहते हैं तो उसमें कितने यौगिकों का योगदान होता है और इस अनुपात में तत्वों के संयोग करने से उस यौगिक का निर्माण हुआ है, यह भी सूचना हमें रासायनिक सूत्र से पता चलती है। साथ ही किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में कणों की संख्या, परमाणुओं की संख्या, आयनों की संख्या को हम किस तरीके से नाप सकते हैं, किस तरह से उसका वैज्ञानिक ढंग से मापन हो सकता है, इसे फिर हम मोल संकल्पना के द्वारा समझेंगे। तो सबसे पहले हम प्रारंभ करते हैं यौगिक से। जैसा कि हमने पिछले अध्याय में पढ़ा है कि यौगिक क्या होते हैं, तो यौगिक वास्तव में दो या दो से अधिक तत्वों के संयोग से बनता है और दो या दो से अधिक तत्व जब संयोग करते हैं तो वे एक निश्चित अनुपात में संयोग करते हैं, तभी यौगिक का निर्माण होता है। अब हम जब देखते हैं कि यौगिक जो बने हैं वो तत्वों के एक निश्चित अनुपात के संयोग से बने, तो उस तत्व का उस यौगिक को बनाने में उस तत्व के कितने परमाणु उपयोग में लाए गए हैं, या हम कह सकते हैं कि जब यौगिक का निर्माण होता है तत्वों से, तो तत्वों के परमाणुओं की एक निश्चित संख्या ही आपस में संयोग करती है। जब हम जल या नमक या शक्कर या कोई भी जैसे कपड़े धोने का सोडा है या फिर खाने का सोडा है, इस तरह के किसी भी यौगिक के सूत्र को हम देखते हैं, जैसे जल का सूत्र H2O, नमक का सूत्र NaCl, खाने का सोडा NaHCO3, कपड़े धोने का सोडा Na2CO3 dot ten H two O. तो इस तरह से विभिन्न जो यौगिक है, जैसे शक्कर है तो C twelve H twenty two O eleven. तो इसमें हम देख रहे हैं कि जितने भी यौगिक है, सभी यौगिकों में जो तत्वों का अनुपात है संयोग करने का, वह एक निश्चित अनुपात है। जैसे यदि हम जल की बात करें तो जल में दो भाग हाइड्रोजन का और एक भाग ऑक्सीजन का है। जब हम नमक की बात करते हैं तो एक सोडियम है और एक क्लोरीन का परमाणु है, या एक सोडियम तत्व का एक परमाणु, क्लोरीन का एक परमाणु संयोग करने से सोडियम क्लोराइड या नमक बनता है। जब हम खाने का सोडा देखते हैं तो खाने के सोडे का सूत्र है NaHCO3, यानी एक परमाणु सोडियम, एक हाइड्रोजन, एक कार्बन और तीन परमाणु ऑक्सीजन के संयोग से खाने का सोडा यानी सोडियम बाइकार्बोनेट बना है। उसी तरह से कपड़े धोने का सोडा तो Na2CO3, जिसमें सोडियम परमाणु के दो पार्ट हैं, सी कार्बन का एक और ऑक्सीजन के तीन परमाणु यहाँ पर सहयोग करते हैं। साथ में इसमें 10 जल के अणु भी जुड़े होते हैं। तो एक निश्चित अनुपात हम देख रहे हैं विभिन्न यौगिकों के सूत्र को लिखते समय। तो कैसे इन सूत्रों को लिखा जाता है और इन सूत्रों को लिखने के पीछे किस तरह के उद्देश्य होते हैं या किन कारणों से ये तत्व आपस में बंधे हुए हैं, कितने तत्व जो हैं या कितने तत्वों के कितने परमाणु जुड़ करके यौगिक का निर्माण कर सकते हैं, इन्हीं सब विषयों में हम पढ़ेंगे और इनको किस तरीके से हम रासायनिक सूत्र के द्वारा प्रस्तुत कर सकते हैं, इसे इस पाठ में हम विस्तार से समझेंगे। जैसा कि हमने पिछले अध्याय में पढ़ा था सहसंयोजी यौगिक, तो सहसंयोजी यौगिकों का निर्माण जो है वह सहसंयोजी बंध के बनने के कारण होता है। अब ये सहसंयोजी बंध, इसका अर्थ होता है किसी भी सहसंयोजी यौगिक में जो तत्व होते हैं उन तत्वों के बाह्यतम कोश में जितने भी इलेक्ट्रॉन होते हैं वे ही बंध बनाने भाग लेते हैं। जब ये इलेक्ट्रॉन समान संख्या में, यानी दो अगर दो या दो से अधिक तत्व हैं या दो तत्व हैं, तो इनके जो बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन हैं वो समान संख्या में इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करते हैं और तभी जाकर सहसंयोजी बंध का निर्माण होता है। तो यदि हम उदाहरण लें यहाँ पर, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन का परमाणु क्रमांक 6 होता है और इसके बाह्यतम कोश में जितने इलेक्ट्रॉन हैं उसे हम लुईस डॉट स्ट्रक्चर से दर्शाते हैं। लुईस डॉट स्ट्रक्चर में हम देखते हैं कि क्रॉस से या फिर डॉट से इसे दर्शाया जा सकता है। तो कार्बन के बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार, और ऑक्सीजन के बाह्यतम कोश में हम देख रहे हैं छः इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पाँच छः, क्योंकि ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक आठ होता है। जब हम इसे विभाजित करते हैं तो दो और छः लिखते हैं, छः इसके संयोजी कोश या बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन हैं। इसे भी हम लुईस डॉट स्ट्रक्चर से दर्शाते हैं। इसके बाद हम देख रहे हैं दूसरी तरफ भी एक और ऑक्सीजन है जिसके बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन उपस्थित हैं। यहाँ पर यदि हमें CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड का जो सूत्र है CO2 उसे लिखना है तो उसके पीछे इसी तरह से जो इलेक्ट्रॉनों की सहभागिता होती है, इलेक्ट्रॉनों का सहभाजन होता है, उसी आधार पर ही रासायनिक सूत्र को लिखा गया है। यहाँ पर हम देखते हैं कि एक कार्बन है और दोनों तरफ ऑक्सीजन है, तो प्रत्येक कार्बन के बाह्यतम कोश में हम देख रहे हैं चार इलेक्ट्रॉन है, तो दो दो इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं, जिससे इधर के ऑक्सीजन के भी छः और दो आठ हो गए, मतलब आठ अष्टक पूरा हो गया। दूसरी तरफ भी जो ऑक्सीजन है वहाँ भी हम देख रहे हैं कि छः इलेक्ट्रॉन पहले से है और दो इलेक्ट्रॉन के साथ ये साझा करते हैं, तो छः और दो आठ इलेक्ट्रॉन हो गया। साथ ही जो बीच में कार्बन है, चूंकि इसके बाह्यतम कोश में चार ही इलेक्ट्रॉन है और दोनों ओर के ऑक्सीजन के दो दो इलेक्ट्रॉनों के साथ ये साझा कर लिया, तो इस तरह से चार पहले से था और चार इसको साझे के द्वारा प्राप्त हुआ, तो इस तरह से इस कार्बन के भी अष्टक यहाँ पर पूर्ण होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड का जो सूत्र है CO2 बन सकता है, क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक कार्बन है और दो ऑक्सीजन है, जिसमें प्रत्येक परमाणु यानी कार्बन का एक परमाणु और ऑक्सीजन का दोनों परमाणु दोनों ही अपने अष्टक को पूरा कर लिए, दोनों ही अक्रिय गैस संरचना को प्राप्त कर लेते हैं और एक स्थायी संरचना को प्राप्त करते हैं। तो इस तरह से जब हम यौगिक का सूत्र लिखते हैं किसी भी सहसंयोजी यौगिक का, तो उस दौरान हम देखते हैं कि उसमें इलेक्ट्रॉनों की जो सहभागिता हुई है, बंध बनाने के लिए इलेक्ट्रॉनों का जो सहभाजन हुआ है, वह कितने परमाणु या किन परमाणुओं के आपस में बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों के साझेदारी से बंध का निर्माण हुआ है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यदि हम चाहें भी तो CO3 नहीं बना सकते कार्बन डाइऑक्साइड का सूत्र, क्योंकि अगर हम तीन ऑक्सीजन करेंगे और एक कार्बन करेंगे तो ऐसी स्थिति में किसी भी परमाणु का जो अष्टक है, यानी कोई भी एक ऑक्सीजन परमाणु का जो अष्टक है वो पूर्ण नहीं हो पाएगा। साथ ही जो कार्बन है वह बाह्यतम कोश में उसके आठ इलेक्ट्रॉन से अष्टक पूरा हो जा रहा है। यदि वह तीसरे ऑक्सीजन के साथ भी इलेक्ट्रॉन का साझा करेगा तो उसके बाह्यतम कोश में अष्टक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, जो कि संभव नहीं है। तो इस तरह से कोई भी परमाणु जब बंध बनाता है यौगिक बनाते समय, तो उस दौरान उसमें उपस्थित समान संख्या में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, यानी दोनों परमाणुओं में समान संख्या के इलेक्ट्रॉनों की सहभागिता होती है, साझेदारी होती है, तब जाकर सहसंयोजी बंध का निर्माण होता है। और इसी तरह से यौगिकों के सूत्र को भी हम लिख सकते हैं। यदि हम एक अन्य उदाहरण लें, जैसे जल, तो जल में हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन के दो परमाणु और ऑक्सीजन का एक परमाणु। तो यहाँ बीच में हम ऑक्सीजन लिखते हैं, इसके बाह्यतम कोश में, संयोजी कोश में छः इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पाँच छः, और हाइड्रोजन जो है वो दो तरफ हम बना देते हैं, एक एक। तो इस तरह हम देख रहे हैं कि ये जो हाइड्रोजन है, तो इस हाइड्रोजन में जो एक इलेक्ट्रॉन है, इस ऑक्सीजन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ वो साझा करेगा। तो इस तरह से छः पहले से है, एक साझा हो गया तो ऑक्सीजन के पास अब सात हो गए। दूसरे हाइड्रोजन के भी एक इलेक्ट्रॉन से जब साझा कर लेगा तो इसके भी यहाँ पर साझा होने के बाद इसमें बाह्यतम कोश में अब इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के पास आठ हो जाएंगे। जबकि दोनों जो हाइड्रोजन है, चूंकि हाइड्रोजन में बाह्यतम कोश में एक ही इलेक्ट्रॉन है और अधिकतम उसमें दो ही इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, जो कि इसको ऑक्सीजन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साझेदारी से मिल गया। तो इस तरह से जो हाइड्रोजन है वो हीलियम के संरचना को प्राप्त कर लेगा, यानी इसके बाह्यतम कोश में अब दो इलेक्ट्रॉन होगा, जबकि ऑक्सीजन के बाह्यतम कोश में छः पहले से था और एक एक इलेक्ट्रॉन के साझे के बाद अब उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो गई आठ। तो इस तरह से ये भी अपने अष्टक को पूरा कर लिया। तो किसी भी तत्व के निर्माण के समय हम देखते हैं कि कितने इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी हुई, उस आधार पर हम इलेक्ट्रॉन को लुईस डॉट स्ट्रक्चर से शो करते हैं और कैसे इसको व्यवस्थित ढंग से लिखेंगे और कैसे इसमें इलेक्ट्रॉन की साझेदारी को शो करेंगे, उसे हम इस तरह लुईस डॉट स्ट्रक्चर से बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं। यदि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन के साथ दो ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, इस कार्बन के साथ यहाँ एक ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, इसी तरह से एक और स्ट्रक्चर देखिए, इस कार्बन के साथ तीन ओर से तीन ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो कार्बन है, इधर पहले ऑक्सीजन और दूसरे ऑक्सीजन के साथ दोनों तरफ से हम देख रहे हैं कि दो दो इलेक्ट्रॉन का साझा कर लिया, तो इस तरह से तो ये कंप्लीट है, लेकिन जो नीचे ऑक्सीजन है उसके साथ साझा करने के लिए इस कार्बन के पास एक भी इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है। तो ऐसी स्थिति में इस तरह के जो सूत्र हैं वो संभव नहीं है। चाहे हम दूसरी तरफ से भी करें कि यदि कार्बन के दोनों तरफ दो ऑक्सीजन है और जो और एक ऑक्सीजन है उसे ऑक्सीजन के साथ ही शेयरिंग के लिए रख देते हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, इस कार्बन के साथ तो अष्टक पूरा हो गया, ऑक्सीजन का भी अष्टक पूरा हो गया, यानी दोनों तरफ का कार्बन से जुड़े दोनों ऑक्सीजन का, लेकिन इस ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ जो और एक ऑक्सीजन है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अष्टक जो है वो पूर्ण तो हो रहा है, लेकिन ये जो स्थायित्व जो है वो कम पूरा नहीं हो पाएगा, क्योंकि अब इस ऑक्सीजन में हम देख रहे हैं कि इसका तो आठ हो गया, लेकिन जो ऊपर वाला ऑक्सीजन है उसमें हम देख रहे हैं कि चार दो छः और दो आठ और दो दस इलेक्ट्रॉन हो गए। तो इस तरह हम देख रहे हैं कि ये, ये ऑक्सीजन जो है वो अस्थायी होगा। तो किसी भी यौगिक में हम देखते हैं कि प्रत्येक जो परमाणु है वो सहभागिता से या सहभाजन से बंध का निर्माण करता है और उसका उद्देश्य यही होता है कि वह स्थायित्व को प्राप्त करे। तो यहाँ जो हमने संरचना देखी कार्बन डाइऑक्साइड को लिखने का या कार्बन के साथ ऑक्सीजन के जुड़ने की स्थिति को, तो यहाँ हम देख रहे हैं कि ये ऑक्सीजन जो है वो अस्थायी रह जाएगा। तो ऐसी स्थिति में हम इस अणु की संरचना को, इस अणु के सूत्र को इस तरीके से लुईस डॉट स्ट्रक्चर से भी ठीक तरीके से नहीं बता सकते, क्योंकि यह एक अस्थायी अणु बन जाएगा। यदि हम C से तीन ऑक्सीजन जोड़ते हैं तो C से तीन ऑक्सीजन जुड़ने की स्थिति में वह कार्बोनेट होता है, लेकिन अगर उसमें दो निगेटिव चार्ज लगा हो तो ऐसी स्थिति में वो एक आयन बन जाता है। तो उसका फिर अलग तरीके से हम स्ट्रक्चर को, उसकी संरचना को हम अलग तरीके से समझ सकते हैं। लेकिन केवल CO3 जो है वह अस्थायी होगा, वो किसी भी आधार पर इसे हम व्यक्त नहीं कर सकते अणुक अवस्था में। आयनित अवस्था में जब इसे, आयन की अवस्था में जब इसे दर्शाएंगे तो हम सी ओ थ्री टू माइनस लिख सकते हैं, लेकिन सी ओ थ्री अकेला हम नहीं लिख सकते, यानी कि सी ओ थ्री यौगिक जो है वो बनने की संभावना बिल्कुल भी नहीं होती है। यदि हम सी ओ थ्री बनाना चाहते हैं तो या तो ऑक्सीजन अस्थायी होगा या फिर जो कार्बन है वह अस्थायी होगा। तो ऐसी स्थिति में हम देख रहे हैं कि इस प्रकार के यौगिकों को जब सूत्र के रूप में लिखते हैं तो उसे लिखने के लिए हमें लुईस डॉट स्ट्रक्चर के साथ-साथ उस अणु में जितने भी परमाणु भाग ले रहे हैं उन परमाणुओं की व्यवस्था कैसी है, किस तरीके से व्यवस्थित करने पर वे अपने अष्टक को पूरा कर लेंगे, इसे भी समझना बहुत आवश्यक है। अब हम सहसंयोजी यौगिकों के अणुभार के बारे में समझेंगे। तो हमने परमाणु संरचना जो अध्याय है उसमें विभिन्न तत्वों के लगभग 1 से 20 तक के परमाणु क्रमांक वाले जितने भी तत्व हैं उनके परमाणु क्रमांक को याद किया, यानी उसमें कितने प्रोटॉन हैं, कितने इलेक्ट्रॉन हैं और कितने न्यूट्रॉन हैं, उस आधार पर हमने उनके परमाणु भार को भी सीखा। साथ ही उसके परमाणु क्रमांक से हमने प्रोटॉन की संख्या को पहचानना, इलेक्ट्रॉन की संख्या को पहचानना भी सीखा और परमाणु भार और परमाणु क्रमांक के आधार पर न्यूट्रॉनों की संख्या को निकालना भी सीखा है। अब इस अध्याय में हम यौगिकों के अणुभार या आणविक जो द्रव्यमान है उसके बारे में समझेंगे। तो जब भी किसी यौगिक का निर्माण होता है तो यह यौगिक विभिन्न तत्वों के परस्पर संयोग से या एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से ही बनते हैं। तो किसी भी अणु में जब हम उसके सूत्र को लिखते हैं तो उस सूत्र में हम देखते हैं कि उस अणु के एक-एक परमाणु या उस अणु में हर एक जो तत्व है उसमें कितने कितने परमाणु जुड़े हुए हैं। जैसे हम CO2 लिखते हैं तो एक कार्बन और दो ऑक्सीजन, H2O लिखते हैं तो दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, यदि हम अमोनिया लिखते हैं तो एक नाइट्रोजन और तीन हाइड्रोजन होता है। तो इस आधार पर हम उसके अणुभार को कैसे ज्ञात करेंगे इसके बारे में हम समझेंगे। तो अणुभार ज्ञात करने के लिए हम सबसे पहले एक उदाहरण लेते हैं जल का। तो जल का सूत्र हम जानते हैं H2O है। तो हाइड्रोजन का जो परमाणु भार होता है वो एक है, एक यूनिट से हम इसे दर्शा रहे हैं। ऑक्सीजन का जो परमाणु भार है वो 16 यूनिट से दर्शाया जाता है। अब यहाँ पर हम H2O जब लिखेंगे उसके नीचे हम बराबर चिन्ह लगा के, चूंकि हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं तो दो गुणा एक, एक इसका परमाणु भार है और दो इसमें परमाणुओं की संख्या है, तो परमाणु भार गुणा परमाणुओं की संख्या। फिर हम प्लस करेंगे, जब हम एक तत्व से दूसरे तत्व के परमाणु भार की ओर जाते हैं तो बीच में हम प्लस साइन लगाएंगे और उसके बाद हम ऑक्सीजन के परमाणु भार को लिखते हैं। तो ऑक्सीजन का परमाणु भार है 16, तो यहाँ पर 2 धन 16 बराबर होगा 18 यूनिट। तो यूनिफाइड मास के रूप में इसे हम दर्शाते हैं। तो यूनिफाइड मास यानी कि यहाँ पे टोटल हो गया इसका जो अणुभार वो 18 यूनिफाइड मास। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि इस जल के अणु का अणुभार होता है।
अब हम कुछ अलग-अलग अणुओं के अणुभार के बारे में समझेंगे या कैसे अणुभार को ज्ञात करते हैं उसे हम समझेंगे। तो निश्चित रूप से जितने भी यौगिक हैं सभी का अणुभार हम ज्ञात कर सकते हैं, जितने भी सहसंयोजी यौगिक हैं, लेकिन इसके लिए हमें प्रत्येक जो भी तत्व है उनके परमाणु भार का ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि परमाणु भार जो है वो निश्चित होता है प्रत्येक तत्व के लिए। तो उसे हम ज्ञात करेंगे, उसे हम समझेंगे पहले, तभी हम उसके अणुभार को ज्ञात कर सकते हैं। इसके बाद हम सल्फर डाइऑक्साइड का ज्ञात करेंगे, SO2। Sulphur का जो परमाणु भार है वो 32 है और ऑक्सीजन का परमाणु भार 16 है। तो SO2 नीचे हम लिखेंगे बराबर का चिन्ह, फिर सल्फर का 32 लिखे परमाणु भार प्लस ऑक्सीजन 2 है तो 2 गुणा 16, तो 2 गुणा 16 यानी 32 और इधर सल्फर का भी 32, तो 32 धन 32 बराबर हो गया 64। तो ये 64 यूनिफाइड मास जो है सल्फर डाइऑक्साइड का अणुभार हो गया। इसी प्रकार हम अलग-अलग अणुओं के लिए भी अणुभार ज्ञात कर सकते हैं, नाइट्रोजन का, हाइड्रोजन का, ऑक्सीजन का। तो जब हम नाइट्रोजन का ज्ञात करेंगे तो एक नाइट्रोजन जो अणु है उसे हम N2 के रूप में लिखते हैं और नाइट्रोजन का परमाणु भार जो है वो 14 है। तो यहाँ बराबर चिन्ह लगा के 2 गुणा चौदह बराबर होता है 28। यदि हम O2 का ज्ञात करेंगे तो ऑक्सीजन का जो परमाणु भार है वो है 16, 16 गुणा दो बराबर होगा 32। अगर हम हाइड्रोजन का ज्ञात करेंगे तो हाइड्रोजन का जो परमाणु भार होता है एक हाइड्रोजन का वो 1 है, तो 1 गुणा दो बराबर हो जाएगा 2 यूनिफाइड मास। तो इस तरह से किसी भी यौगिक का, किसी भी अणु का, यानी यौगिक के अणु का, किसी भी द्विपरमाणुक अणु का हम अणुभार आसानी से ज्ञात कर सकते हैं यदि हमें उसके जो अवयवी तत्व हैं उनके परमाणु भार का ज्ञान हो। अब हम आयनिक यौगिकों के लिए जो सूत्र होता है उसे हम कैसे दर्शाते हैं और उसके द्रव्यमान को हम क्या कहते हैं इस पे विचार करेंगे। तो जो आयनिक यौगिक होते हैं उसे हमने पढ़ा है कि उनमें आयनिक बंध पाया जाता है। आयनिक बंध जो है वो इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से ही बनता है। एक परमाणु इलेक्ट्रॉन त्याग देता है और धनायन बनाता है, दूसरा परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है और ऋणायन बनाता है। इस तरह से आयनिक यौगिकों का, आयनिक बंध का निर्माण होता है और इस तरह से आयनिक यौगिकों का निर्माण होता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे सोडियम क्लोराइड Na plus और Cl minus के आपसी जो आकर्षण बल है, प्रबल आकर्षण बल के कारण इस तरह से आयनिक यौगिक का निर्माण हुआ। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि NaCl जो है ये आयनाइज स्थिति में है, Na plus और Cl minus के रूप में है। तो यहाँ पर हम इस आयनिक यौगिक यानी इस अणु का जो अणुभार है इसे हम अलग जो टर्म है उससे दर्शाते हैं। इसे हम अणुभार नहीं कह के सूत्र इकाई द्रव्यमान कहते हैं, यानी Na plus C L minus जो है, इस जब इसका जो आणविक द्रव्यमान है वो ज्ञात किया जाएगा तो उसे हम सूत्र इकाई द्रव्यमान कहते हैं। तो जो NaCl होता है यह इसका सबसे सरलतम सूत्र ही है जिसे हम मूलानुपाती सूत्र कहते हैं। तो किसी भी यौगिक का जो सबसे सरलतम सूत्र होता है वही उसका मूलानुपाती सूत्र कहलाता है। मूलानुपाती सूत्र जो है उसके आधार पर हम उस आयनिक यौगिक के अणुभार को ज्ञात कर सकते हैं। जैसे NaCl में सोडियम का जो परमाणु भार है वो है 23 और क्लोरीन का जो परमाणु भार है 35.5। तो जब हम NaCl लिखेंगे तो बराबर नीचे लिखेंगे और 23 धन 35.5 करेंगे। दोनों को जोड़ने पर जो मान आता है अंठावन दशमलव पाँच यूनिफाइड मास। तो इस तरह से ये जो सूत्र के आधार पर हमने अणुभार की गणना की, इसे हम कहते हैं सूत्र इकाई द्रव्यमान। अब हम कुछ अन्य जो आयनिक यौगिक हैं इनके सूत्र इकाई द्रव्यमान को हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं इसे हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं सोडियम ऑक्साइड। तो यहाँ पर सोडियम ऑक्साइड जो है Na2O, Na2O एक आयनिक यौगिक है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सोडियम के दो परमाणु हैं और ऑक्सीजन का एक परमाणु। तो सोडियम का जो परमाणु भार होता है वह 23 होता है। 23 गुणा दो करेंगे प्लस ऑक्सीजन का जो परमाणु भार है वह 16 है, तो प्लस 16 करते हैं। तो सोडियम के दो परमाणु हैं, दो गुणा तेईस करने पर मान आता है छियालीस, छियालीस और 16 दोनों को जोड़ने पर जो मान आता है वह है बासठ। तो यहाँ पर जो 62 है वह Na2O का सूत्र इकाई द्रव्यमान होता है। यहाँ अगर हम इस प्रश्न को दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, दूसरे तरीके से भी इन प्रश्नों को पूछा जा सकता है। जैसे यदि ऐसा पूछा जाए कि कार्बन का जो परमाणु भार है वह 12 यूनिफाइड मास है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का अणुभार क्या होगा? तो जब कार्बन का दिया हुआ है तो निश्चित रूप से हमें ऑक्सीजन का याद होना चाहिए। यदि पूछा जाता है कि नाइट्रोजन का जो परमाणु भार है वह 14 यूनिफाइड मास है, है अमोनिया का जो अणुभार है वो कैसे ज्ञात कर सकते हैं, कैसे हम इसे लिखेंगे, तो उसके लिए हमें हाइड्रोजन का जो परमाणु भार है वो पता होना चाहिए। साथ ही प्रत्येक यौगिक का सूत्र भी हमें आना चाहिए, तभी हम अणुभार को ज्ञात कर सकते हैं। तो जैसा कि पहला जो प्रश्न था कि यदि कार्बन का परमाणु भार दिया है 12, तो कैसे हम कार्बन डाइऑक्साइड का जो अणुभार है वो ज्ञात करेंगे। तो कार्बन का परमाणु भार है 12, तो यहाँ हम लिखेंगे बराबर का चिन्ह लगाते हुए 12 धन करेंगे, ऑक्सीजन का जो परमाणु भार है वह 16 गुणा दो, तो 16 दूनी बत्तीस, बत्तीस और 12 हो जाएगा, यहाँ दोनों को जोड़ने पर 44 यूनिफाइड मास। तो इस तरह से जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसका अणुभार हम ज्ञात कर सकते हैं। अगली स्थिति में हमने देखा कि यदि नाइट्रोजन का परमाणु भार दिया है और नाइट्रोजन के परमाणु भार को देकर अमोनिया का अणुभार पूछा गया है, तो अमोनिया का जो सूत्र है वह है एन एच थ्री। तो नाइट्रोजन का परमाणु भार है 14, तो यहाँ बराबर 14 करेंगे, धन हाइड्रोजन की संख्या अमोनिया में 3 है और हाइड्रोजन का जो परमाणु भार है वह 1 है, तो 1 गुणा तीन, तो 14 धन 3, तो यहाँ माना जाएगा 17 यूनिफाइड मास। तो यहाँ हमने देखा कि कैसे किसी एक तत्व का परमाणु भार दिया हुआ है और उस तत्व से बनने वाले जो यौगिक है उनका हम अणुभार कैसे ज्ञात कर सकते हैं, इसे हमने समझा। कुछ अन्य जो आयनिक यौगिक है जैसे कि कैल्शियम क्लोराइड, इसके अणुभार को हम कैसे लिखा सकते हैं। चूँकि कैल्शियम क्लोराइड भी एक आयनिक यौगिक है तो इसे हम सूत्र इकाई द्रव्यमान के रूप में इसको प्रदर्शित करेंगे। तो कैल्शियम का जो परमाणु भार है वह 40 है, धन क्लोरीन का जो परमाणु भार है वह 35.5 होता है, तो 35.5 गुणा 2 करेंगे तो 35.5 गुणा 2 करने पर जो मान आता है वह है इकहत्तर, सेवेंटी वन। तो 40 धन इकहत्तर बराबर 111 यूनिफाइड मास जो है ये कैल्शियम क्लोराइड के लिए मान होता है। कैल्शियम क्लोराइड का जो सूत्र इकाई द्रव्यमान है वह 111 यूनिफाइड मास निकलता है। अगला हम देखेंगे कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड भी एक आयनिक यौगिक है, क्योंकि कैल्शियम ऑक्साइड में भी जब हम देख रहे हैं कि कैल्शियम के दो इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश से इलेक्ट्रॉन जो है वो ऑक्सीजन की तरफ जाते हैं और ऑक्सीजन इन दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करता है और ऑक्सीजन के ऊपर दो निगेटिव चार्ज माइनस चार्ज लगता है और कैल्शियम दो इलेक्ट्रॉन त्याग देता है तो उस पर दो प्लस चार्ज लगता है। तो कैल्शियम ऑक्साइड एक आयनिक यौगिक है। कैल्शियम का जब हम परमाणु भार देखते हैं तो यह 40 है, धन ऑक्सीजन का परमाणु भार 16, दोनों को जोड़ने पर जो मान आता है कैल्शियम ऑक्साइड के सूत्र इकाई द्रव्यमान के रूप में वह है 56 यूनिफाइड मास। तो इस तरह हम देख रहे हैं कि विभिन्न जो भी यौगिक हैं, चाहे वो आयनिक यौगिक है तो उसे सूत्र इकाई द्रव्यमान के रूप में निकाल सकते हैं परमाणुओं के परमाणु भार के आधार पर। साथ ही यदि कोई सहसंयोजी यौगिक है उसमें भी हम जितने भी उस यौगिक को बनाने के लिए जितने भी तत्व हैं उनके परमाणु भारों के आधार पर उस सहसंयोजी यौगिक के अणुभार को भी ज्ञात कर सकते हैं।
अब हम एक अन्य विषय पर बात करते हैं। जब आयनिक यौगिक बनता है तो यहाँ हम देखते हैं कि विभिन्न जो आयनिक यौगिक है, जैसे ही उसे जल में घोला जाता है वे आयोनाइज हो जाते हैं, आयनीकृत हो जाते हैं। ये विद्युत के सुचालक भी होते हैं और इसका कारण यही है क्योंकि वो आसानी से जल में आयनीकृत हो सकते हैं। जल में जैसे ही ये टूटते हैं विभिन्न आयन्स बनाते हैं, धन आयन और ऋण आयन। तो यदि हम सोडियम क्लोराइड को देखें तो सोडियम क्लोराइड का जो सूत्र है NaCl, Na plus और Cl minus है। और यहाँ जब हम इसे आयोनाइज स्थिति में देखते हैं तो NaCl से बनता है Na plus और Cl minus. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो अलग-अलग आयन हैं, इसे हम साधारण आयन कहेंगे क्योंकि सोडियम का एक आयन यानी Na plus के रूप में दर्शाया गया। इसी तरह से जो क्लोरीन का आयन है जिसे हम क्लोराइड आयन कहते हैं वह Cl minus के रूप में दर्शाया जा रहा है। तो यहाँ पर यदि हम अलग-अलग, अ, देखें दोनों तत्वों से बने हुए जो आयन्स हैं तो वो साधारण आयन होते हैं, यानी आयनित अवस्था में है लेकिन एक ही परमाणु का आयन है, एक धन आयन और एक ऋण आयन। अब हम एक अन्य यौगिक के आयनीकरण अवस्था को देखेंगे, सोडियम नाइट्रेट। तो सोडियम नाइट्रेट का सूत्र है NaNO3। तो जब ये आयनीकृत होता है तो Na plus और NO3 minus बनाता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि Na plus यानी सोडियम आयन और NO3 minus यानी कि नाइट्रेट आयन बनता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि Na plus बना एक धन आयन और ऋण आयन के रूप में जो आयनीकृत हुआ है NO3 minus, इसमें हम देख रहे हैं कि दो परमाणु शामिल हैं, यानी दो परमाणु का ये आयन है। तो इस तरह के का जो आयनिक यौगिक होता है जब वो आयनीकृत होकर ऐसे आयन्स देता है जिसमें कि दो परमाणु हैं या दो से अधिक परमाणु है, तो इस तरह के आयन्स को कहते हैं बहुपरमाणुक आयन। तो इसमें हम देख रहे हैं जैसे नाइट्रेट है, नाइट्रेट को जब प्रदर्शित किया जा रहा है तो NO3 minus के रूप में, जिसमें नाइट्रोजन का एक परमाणु और ऑक्सीजन के तीन परमाणु हैं, साथ ही इसमें एक माइनस चार्ज लगा हुआ है, एक ऋण आवेश उपस्थित है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक पूरा परमाणुओं का समूह है, यानी हम कहें NO3 minus यानी एक नाइट्रोजन और तीन ऑक्सीजन। तो यहाँ पर हम टोटल यदि परमाणु की गिनती करते हैं तो वह चार परमाणु होगा और इसमें आवेश जो है वो एक ऋण आवेश होता है। तो परमाणुओं का एक ऐसा समूह है जिसमें हम देख रहे हैं कि कुल आवेश के रूप में हम इसे दर्शा रहे हैं। पूरे परमाणुओं का समूह है, जैसे नाइट्रेट में ही चार परमाणु है, चार परमाणु मिलकर एक आयन बना रहे हैं और उस पूरे समूह में हम देख रहे हैं कि कुल आवेश कितना है उसे इसके ऊपर लिख दिया गया, यानी एक ऋणावेश है। तो NO3 minus ये पूरा जो है वह एक आयन है और चूंकि इसमें दो या दो से अधिक तत्व है तो इसे हम बहुपरमाणुक आयन कहते हैं। तो जब बहुपरमाणुक आयन को परिभाषित किया जाता है तो इसे हम इस प्रकार कर सकते हैं, परमाणुओं के ऐसे समूह।
जिस पर कि हम देख रहे हैं कि कुल आवेश विद्यमान हो तो उनको हम बहुपरमाणुक आयन कहते हैं। यानी किसी भी बहुपरमाणुक आयन को जब प्रदर्शित किया जाएगा तो साथ ही उनके कुल आवेशों को भी उसके ऊपर प्रदर्शित किया जाता है। तो जैसे हमने सोडियम नाइट्रेट को देखा, Na plus और NO3 minus के रूप में दर्शाया गया। सोडियम धनायन है और नाइट्रेट ऋणायन है। अब यदि हम दूसरे अन्य जो भी आयनिक यौगिक है उसे हम आयनित अवस्था में देखते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे अमोनियम क्लोराइड, जिसका सूत्र है NH4Cl। तो NH4Cl जब आयनीकृत होता है तो NH4 plus बनता है, धन Cl minus बनता है। तो NH4 plus ammonium ion है और Cl minus जो है वो क्लोराइड आयन है। तो NH4 plus एक धनायन है, इसमें हम देख रहे हैं कि परमाणुओं का समूह है, यानी नाइट्रोजन का एक परमाणु और हाइड्रोजन के चार परमाणु, कुल परमाणुओं की संख्या पाँच है और इस पे जो ऊपर आवेश लिखा है वो एक धनावेश है और Cl में जो आवेश है वो एक ऋण आवेश है। तो Cl minus यानी क्लोराइड आयन जो है वो एक साधारण आयन है, लेकिन हम जब NH4 plus ion की बात करते हैं तो यह एक बहुपरमाणुक आयन होता है। यहाँ हम देख रहे हैं सोडियम सल्फेट, तो Na2SO4, इसे जब हम आयनीकृत अवस्था में लेंगे तो two Na plus plus S O four two minus. तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि जो सोडियम आयन है वह एक साधारण आयन है क्योंकि उसमें एक ही तत्व है Na plus. दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि सल्फेट आयन जो है इसमें एक सल्फर का परमाणु है और चार ऑक्सीजन का परमाणु है और इसके ऊपर कुल जो विद्यमान आवेश है वह दो माइनस चार्ज है। तो SO4 to minus भी एक बहुपरमाणुक आयन होता है। दूसरी ओर हम देखेंगे calcium hydroxide. Calcium hydroxide C A O H whole twice ऐसे लिखा जाता है इसे। जब ये पानी में घोला जाएगा, यहाँ भी यह आयनों में विभक्त होता है। कैल्शियम टू प्लस, चूंकि कैल्शियम टू प्लस एक धनायन है और इसमें केवल एक ही तत्व है तो यह एक सरल आयन या साधारण आयन होता है। जब ये आयनीकृत हुआ तो हाइड्रोक्साइड आयन बनता है OH माइनस। चूंकि OH की संख्या यहाँ पर दो है, OH होल ट्वाइस लिखा हुआ था इधर, तो यहाँ सामने भी हम लिखेंगे टू ओ एच माइनस। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि दो परमाणु के समूह से हाइड्रोक्साइड आयन बना, जिसमें एक परमाणु ऑक्सीजन का और एक परमाणु हाइड्रोजन का है। साथ ही इनके ऊपर विद्यमान जो कुल आवेश है वो है एक ऋण आवेश। तो हाइड्रोक्साइड आयन को जब हम प्रदर्शित करते हैं तो OH माइनस के रूप में दर्शाते हैं। यह भी एक बहुपरमाणुक आयन होता है। अगला हम देखेंगे सोडियम कार्बोनेट, तो Na2CO3।
Na2CO3 को जब जल में घोला जाता है तो यह भी दो आयनों में विभक्त होगा, एक धन आयन और एक ऋण आयन। इसमें हम देख रहे हैं कि टू एन ए प्लस बना, चूंकि Na एक ही है, एक ही तत्व है, उसके ऊपर जो आवेश है एक धन आवेश है, प्लस CO3 to minus यानी कि कार्बोनेट आयन, तो इसमें एक कार्बन और तीन ऑक्सीजन यानी कि चार परमाणुओं के समूह से एक बहुपरमाणुक आयन बना और CO3 के ऊपर जो कुल आवेश है वह टू माइनस चार्ज है। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि यह बहुपरमाणुक आयन बना है। तो बहुपरमाणुक आयन जो बनता है, यहाँ पर हम देखते हैं कि दो या दो से अधिक तत्व शामिल होते हैं इन आयनों में। उन तत्वों के परमाणुओं की कुल संख्या से यह पूरा जो आयन है वो बना है और जितने भी तत्व हैं उनके संयोग से जब ये आयन बनता है उसके कुल आवेश को उसके ऊपर दर्शाया जाता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि, अ, जो आवेश है कितनी संख्या उसके ऊपर दर्शाई जा रही है, तो ये हम मान सकते हैं कि ये जो आवेश है, जितने धन आयन या जितनी भी संख्या में ऋण आयन उस पूरे आयन के ऊपर लिखा गया है वही उस आयन के लिए संयोजकता भी होती है। तो आयनों पर जितने भी आवेश होते हैं, हम ऐसा कह सकते हैं आयनों की संयोजकता क्या होगी। तो आयनों की संयोजकता वह संख्या होगी जो आयनों के ऊपर आवेश के रूप में लिखा गया हो। तो जैसे कि अगर हम CO3 to minus लिखते हैं तो कार्बोनेट की संयोजकता माइनस टू होगी। यदि हम Na plus लिखते हैं तो सोडियम की संयोजकता प्लस वन होगी। यदि हम आयोडाइड आई माइनस लिखते हैं तो आयोडीन जो आयोडाइड जो है उसकी संयोजकता माइनस वन होगी। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि कितने आवेश उस आयन पर उपस्थित हैं। तो इन आवेशों की संख्या के आधार पर, आयनों की संयोजकताओं के आधार पर हमें इन आयनों को अलग-अलग तरह से विभाजित कर सकते हैं आवेश की संख्या के आधार पर। तो आवेश की संख्या के आधार पर जो आयनों की संयोजकता है उसे हम एक संयोजी वर्ग, द्विसंयोजी वर्ग और बहुसंयोजी वर्ग के रूप में दर्शा सकते हैं। एक संयोजी वर्ग जैसा नाम से स्पष्ट है कि यदि हम धनायन की बात करेंगे तो एक संयोजी वर्ग वाले जितने भी आयन होंगे उसमें धनावेश एक ही होगा। यदि हम द्विसंयोजी वर्ग के आयनों की बात करते हैं तो यदि हम धनायन या ऋणायन किसी की भी बात करें उसमें दो धनायन होगा या फिर दो ऋणायन होगा। जब हम बहुसंयोजी आयनों की बात करते हैं तो या तो उसमें दो से ज़्यादा धनायन होंगे या दो से ज़्यादा ऋणायन होते हैं। तो अब हम कुछ उदाहरण लेकर इसे पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कुछ उदाहरण एक संयोजी आयनों की। एक संयोजी आयनों में यदि हम धनायन लें तो जैसे Na plus, Ag plus, N H four plus. N H four plus को कहा जाता है अमोनियम आयन, Ag plus यानी सिल्वर आयन, Na plus यानी सोडियम आयन।
यदि हम कुछ ऋणायनों की बात करें जो कि एक संयोजी हैं, जैसे बी आर माइनस, इसे कहा जाता है ब्रोमाइड। जैसे अगर हम बी आर लिखते हैं, यदि तत्व के रूप में लिखते हैं तो वह ब्रोमीन होता है, लेकिन बी आर माइनस लिखते हैं उसमें आइड हो गया, जुड़ जाता है, आइड जुड़ जाता है तो ब्रोमाइड हो गया। अगर हम आयोडीन के ऊपर एक माइनस चार्ज लगा दिए तो ये आयोडाइड बन गया। यदि हम दूसरा एक बहुपरमाणुक आयन जिसमें कि एक ऋण आवेश है, जैसे कि bicarbonate H C O three minus, एक एच एक सी तीन ओ, यानी यह एक बहुपरमाणुक आयनों का समूह है और इसके ऊपर एक माइनस चार्ज लगा हुआ है, तो ये बाइकार्बोनेट आयन या फिर इसे हम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहते हैं। इसी तरह हाइड्रोक्साइड आयन जिसमें कि एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन है, तो ओ एच माइनस यानी हाइड्रोक्साइड आयन भी एक संयोजी आयन का उदाहरण होता है। अगला हम देखते हैं द्विसंयोजी जो वर्ग है, इसमें भी धनायन होते हैं, ऋणायन भी होते हैं। यदि धनायनों का वर्ग देखें तो प्रत्येक जो तत्व है उनके ऊपर दो दो धनायन होगा, जैसे कि copper two plus, zinc two plus, nickel two plus, F E two plus, M G two plus, C A two plus, इस तरह से कई जितने कई जो आयन्स होते हैं धनायन जिनके ऊपर दो धनावेश होगा वह द्विसंयोजी आयनों की श्रेणी में रखे जाते हैं। यदि हम दो आवेश वाले ऋणायनों की बात करें तो जैसे S two minus sulphide ion हो गया एस टू माइनस। इसी तरह से जो कार्बोनेट है उसे हम सी ओ थ्री टू माइनस यानी एक कार्बन तीन ऑक्सीजन यानी बहुपरमाणुक एक आयन हो गया कार्बोनेट, लेकिन इसके ऊपर हम कुल आवेश देख रहे हैं दो माइनस है, तो ये द्विसंयोजी आयन होता है। एक और उदाहरण हम लेंगे sulphate S O four two minus, तो S O four two minus में एक सल्फर का परमाणु हो गया और चार ऑक्सीजन के परमाणु हो गए, तो यह भी जो सल्फेट आयन है यह भी एक बहुपरमाणुक आयन होता है और इस पर कुल जो आवेश है वह दो माइनस होता है। अगला हम लेंगे बहुसंयोजी जो आयन्स की श्रेणी है, जिसमें हम देख रहे हैं दो से ज़्यादा आवेश होते हैं, जैसे एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम के ऊपर तीन प्लस है, तीन प्लस यानी तीन धनायन है तो एल्यूमिनियम आयन हो गया। फॉस्फेट आयन यानी P O four three minus है तो फॉस्फेट आयन हो गया, यहाँ पर P O four three minus charge है। ऐसे कई और अन्य भी आयन्स होते हैं जिनमें कि दो से ज़्यादा आवेश होते हैं, उसे हम बहुसंयोजी आयनों की श्रेणी में रखते हैं।